नमस्कार दोस्तों, मैं Dilip कुमार। दोस्तों, बिहार में Lohar जाति के जो स्टूडेंट्स हैं वो पिछले कुछ दिनों से काफ़ी परेशानी में थे। उनकी परेशानी की वजह ये थी कि चाहे किसी प्रतियोगी परीक्षा का फॉर्म भरना हो या स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना हो तो वो किस कैटेगरी में फॉर्म भरेंगे, ये परेशानी की वजह थी। और बिहार सरकार द्वारा कोई भी दिशा निर्देश इस संबंध में नहीं दिया गया था और बिहार में कहीं भी Lohar जाति का जाति प्रमाण पत्र नहीं बनाया जा रहा था। हम लोगों ने electronic media, print media, YouTube चैनलों के माध्यम से इस बात को उठाया। तेरह अप्रैल को मुख्यमंत्री जी को भी लेटर दिया इससे संबंधित और बीएसएससी के अध्यक्ष को भी लेटर दिया, क्योंकि सीजीएल थ्री की अभी वैकेंसी आई थी सचिवालय सहायक की, तो उसमें भी ये परेशानी थी। उन्नीस अप्रैल के शाम को बिहार सरकार द्वारा एक दिशा निर्देश जारी किया गया है जाति प्रमाण पत्र बनाने से संबंधित Lohar जाति के लिए, और उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जाति प्रमाण पत्र इन लोगों का अब बनाया जा सकता है ईबीसी कैटेगरी में, यानी कि Lohar जाति को ईबीसी कैटेगरी में बिहार सरकार ने फिलहाल रखा है और जाति प्रमाण पत्र बनाने का दिशा निर्देश अपने सभी संबंधित अधिकारियों को दिया है। तो हम लोग का मांग यही था कि फिलहाल इतना कम से कम होना चाहिए कि Lohar जाति के जो स्टूडेंट्स हैं वो फिलहाल किस कैटेगरी में अपने आप को माने और उनका जाति प्रमाण पत्र बनना चाहिए ताकि वो फॉर्म भर सके, चाहे वो प्रतियोगी परीक्षा का हो, बीएसएससी सीजीएल थ्री सचिवालय सहायक का हो या नीट का हो या कहीं स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना हो, तो कम से कम उनका जाति प्रमाण पत्र बनना चाहिए, तभी तो वो फॉर्म भर पाएंगे। तो सरकार ने इस डिमांड को, इस मांग को मान लिया। इसके लिए हम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को धन्यवाद भी देते हैं और साथ ही उनसे आग्रह भी कर रहे हैं कि आगे भी जो भी छात्र हित से संबंधित मुद्दे हैं उन पे वो सहानुभूतिपूर्वक विचार करें और उन चीज़ों को लागू करें ताकि छात्र युवाओं के साथ न्याय हो। और Lohar जाति के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको हम इतना ही कहना चाहेंगे कि आप लोग हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स फ़ोन किए थे, हम आपके लिए जो भी हो सका किए और अभी फिलहाल आप लोग को ईबीसी कैटेगरी में रखा गया है। बिहार सरकार ने ईबीसी कैटेगरी में रखा, चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने ST कैटेगरी को रद्द कर दिया गया, कर दिया था, तो अभी बिहार सरकार ने ईबीसी कैटेगरी में रखा है Lohar जाति को और जाति प्रमाण पत्र बनाने का दिशा निर्देश अपने अधिकारियों को दिया है। तो आप लोग अपना अपना जाति प्रमाण पत्र बना लीजिए ताकि आप सचिवालय सहायक, सीजीएल, बीएसएससी सीजीएल थ्री या और भी कोई फॉर्म भरना हो तो वो भर सके। और फॉर्म भरने से पहले आप ये सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। और जो भी अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं बिहार में जो जाति प्रमाण पत्र बनाते हैं, निर्गत करते हैं, उनसे भी आग्रह है कि आप लोग भी जो भी स्टूडेंट्स आपके पास जाते हो जाति प्रमाण पत्र बनाने, ऑनलाइन अप्लाई होता है, तो आप उस पर त्वरित कार्रवाई कीजिए, जल्द से जल्द निर्गत करने का प्रयास कीजिए ताकि स्टूडेंट्स को परेशानी ना हो और वो समय से पहले लास्ट डेट से पहले वो परीक्षा फॉर्म हो या फिर किसी प्रतियोगी परीक्षा का फॉर्म हो या एडमिशन का फॉर्म हो, वो भर सके। क्योंकि स्टूडेंट्स को परेशानी होती है, काफ़ी परेशानी होती है जाति प्रमाण पत्र बनाने, आय प्रमाण पत्र हो या एनसीएल हो या आवासीय हो, तो इन सब में बहुत उलझाया जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो भी अधिकारी या कर्मचारी आप लोग हैं, आप लोग भी कभी ना कभी स्टूडेंट्स रहे हैं, आप लोग भी परीक्षा देकर पास करके यहाँ तक आए हैं, नौकरी कर रहे हैं, तो आप कम से कम स्टूडेंट्स के दुख दर्द को समझिए, उनके समय का बचाव कीजिए और जल्द से जल्द उनका जाति हो, आवासीय हो, एनसीएल हो, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जो भी हो, आप जल्द से जल्द निर्गत कीजिए जितना जल्द संभव हो, और उनको बेवजह परेशान मत किया कीजिए, क्योंकि हम देखते हैं बहुत सारे ब्लॉक में, अनुमंडल में बेवजह परेशान किया जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टूडेंट्स के तकलीफ को आप लोग समझिए। एक तो बेरोजगार हैं और ऊपर से आप लोग उनको बार बार दौड़ाइएगा, आने जाने में भी खर्च होता है, समय लगता है। आप बैठ के लोग स्टूडेंट्स घर में तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, और उनको बार बार आप दौड़ाइएगा ऑफिस, तो उनका पढ़ाई डिस्टर्ब अलग होगा, समय जाएगा और पैसा भी खर्च होता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिए, जो भी अधिकारीगण है, कर्मचारीगण है, और जल्द से जल्द जो भी संबंधित डॉक्यूमेंट्स हो निर्गत करने का आप लोग हर संभव प्रयास कीजिए जितना जल्द हो जाए। और जो भी Lohar जाति से संबंधित है स्टूडेंट्स, उनसे भी हम ये आग्रह करेंगे कि आप लोग भी अपना अपना जाति प्रमाण पत्र, आवासीय जो भी हो बना लीजिए। और अभी आप लोग को ईबीसी कैटेगरी में बिहार सरकार ने रखा है, जैसे कुछ ईबीसी के जो लोग हैं, स्वयंसेवी कह लीजिए, समाज सेवी कह लीजिए, वो लोग मेरे पास फ़ोन करते थे कि आप इन सब मुद्दों को मत उठाइए, हम लोग ST कैटेगरी में करवाना चाहते हैं। तो हम ये ST कैटेगरी या ईबीसी कैटेगरी में रखने की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ इतना कर रहे हैं, ये आप लोग की लड़ाई है, आप लोग जिस कैटेगरी में रखना चाहे, रहना चाहे, जो लोहार समाज से हैं, Lohar जाति के जो भी लोग हैं, तो ये आप लोग का आप लोग का समूह का, आपके जाति का ये सार्वजनिक फैसला होगा कि आप ईबीसी में रहना चाहते हैं या ST कैटेगरी में जाना चाहते हैं, तो और इसके लिए आप सरकार से डिमांड कीजिएगा। लेकिन हमारा डिमांड फिलहाल इतना था कि जो ईबी, जो Lohar जाति के स्टूडेंट्स हैं, उनकी समस्या ये थी कि जाति प्रमाण पत्र नहीं बनाया जा रहा था। और अभी मान लीजिए इस बात का डिसीजन नहीं होगा कि ST में है कि ईबीसी में रखे, और इधर सचिवालय सहायक का आठ साल बाद फॉर्म आया, ये लोग फॉर्म नहीं भर पाते, आरक्षण का लाभ इनको नहीं मिलता जो भी Lohar जाति के। तो हम लोग का मांग ये था कि आप फिलहाल जो भी हो कोई दिशा निर्देश जारी करे सरकार, बिहार सरकार, और जाति प्रमाण पत्र इन लोग का बनना चाहिए Lohar जाति का, ताकि वो फिलहाल फॉर्म भर सके, चाहे वो एडमिशन लेना हो कहीं या फिर किसी प्रतियोगी परीक्षा का फॉर्म भरना हो। तो ये डिमांड हम लोग का था। हम लोग का डिमांड ये नहीं था कि आप ईबीसी में रखिए या ST में रखिए, हम पहले भी कहते अभी भी कह रहे हैं। हमारा डिमांड सिर्फ इतना था कि फिलहाल जो भी आपको निर्णय लेना हो सरकार को वो ले, और जाति प्रमाण पत्र Lohar जाति का बनना चाहिए ताकि ये लोग फॉर्म भर सके। और ये डिमांड हमारा पूरा हो चुका है। बाकी Lohar जाति के जो भी लोग हैं, जो इसके समाज सेवी है, स्वयंसेवी हो या नेता लोग जो भी हो, या जो स्टूडेंट्स भी है Lohar जाति के, आप लोग ईबीसी में रहना चाहते हैं या ST कैटेगरी में रहना चाहते हैं, ये आप लोग खुद डिसाइड कीजिएगा और अपनी लड़ाई लड़िएगा। अगर उसमें हमारी जरूरत लगे आपको बोलिएगा तो हम आपका साथ देंगे। लेकिन फिलहाल ये डिमांड हम लोग का पूरा हो चुका है और आप लोग फॉर्म भरिए, तैयारी कीजिए, परीक्षा अच्छे से दीजिए और जाति प्रमाण पत्र आवासीय जो भी हो फॉर्म भरने से पहले आप लोग निश्चित रूप से बनवा लीजिए ताकि आगे चलकर आपको कोई दिक्कत ना हो। चलिए फिलहाल धन्यवाद, जय हिंद।